तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है हमारे एक न्यू video में। तो फ्रेंड, काफ़ी लोगों को एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है आपके play store से अपने google chrome और एंड्रॉयड web view है वो अपडेट नहीं हो रहा है, ठीक है।
जो
तो फ्रेंड, आज की video में यही मैं यही बताऊंगा कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन के play store से web view और अपने chrome ब्राउज़र को कैसे आप अपडेट कर सकते हैं। चलिए जान लेते हैं कि इसको अपडेट न करने से इससे आपके mobile में क्या प्रभाव ऐसे पड़ सकती है।
सकते हैं।
तो अगर अपने play store से अपने mobile के web view को अपडेट नहीं करते हैं और आपके mobile में जितने भी एप्लीकेशन है वो धीमी गति से कार्य करने लगती है, ठीक है, और उसमें डाटा स्पीड भी स्लो हो जाती है।
तो।
तो फ्रेंड, chrome ब्राउज़र के बारे में तो जानते ही होंगे, ठीक है। उसको आप अपडेट नहीं करेंगे तो आपके जो chrome ब्राउजरिंग है उसका भी डाटा स्लो हो जाएगा। तो अगर हमारे video पर नए हैं तो video को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। चलिए आज की video शुरू करते हैं।
यहाँ पर मैं play store पे आ चुका हूँ और ऐप पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो देख सकते हैं यहाँ पर दो एप्लीकेशन जो है अपडेट नहीं होता है। कितना भी अपडेट पर आप क्लिक कर लीजिए ये अपडेट नहीं होगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसे कैसे फिक्स करना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आप अपने mobile phone को ओपन कर लीजिए, उसके बाद सेटिंग को ओपन कर लीजिए। जब नीचे आप स्क्रॉल कीजिएगा तो बहुत सारे mobile phone में ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन होता है, पर बहुत mobile phone में ऐप्स का ऑप्शन होता है। तो यहाँ पर आपको जो भी ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या ऐप्स का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद सेकेंड नंबर पर देख सकते हैं मैनेज ऐप का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके mobile phone में जितना भी एप्लीकेशन है वो सारा एप्लीकेशन कुछ देर में यहाँ पर दिखने लगेगा। आप करना है कि थ्री डॉट पर क्लिक करना है, शो ऑल ऐप पर क्लिक कर देना है ताकि आपके mobile phone में जितना भी एप्लीकेशन है वो सब दिख जाए। उसके बाद क्या करना है कि आपको सर्च वाले पर क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च करना है गूगल play store. जैसे ही गूगल play store सर्च कीजिएगा तो यहाँ पर आ जाएगा गूगल play store, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्टोरेज पर क्लिक कर देना है। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डाटा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्लियर ऑल डाटा, इस पर क्लिक कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सारा डाटा जो है क्लियर हो जाएगा। फिर से क्लियर डाटा पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कोई भी डाटा अब रिमूव नहीं होगा क्योंकि एक बार में ये सारा रिमूव हो गया। तो अब इसको जो है यहाँ से बैक आ जाना है, बस आपको अब कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद आप play store में जाइए। play store पे आ जाने के बाद आपको माई ऐप और गेम पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने वो दोनों एप्लीकेशन आ जाएगा। उसके बाद अपडेट ऑल पर क्लिक कर देना है। अगर आप एक एक करके अपडेट करते हैं तो नहीं होगा, इसीलिए एक ही बार में अपडेट ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद play store की तरफ से एक छोटा सा फाइल डाउनलोड होगा जो कि play store का होता है, वो तुरंत जो है डाउनलोड हो जाएगा। तो उसे आप पहले डाउनलोड कर लीजिएगा, ऑटोमेटिक वो हो जाता है, इसके लिए कुछ भी करना नहीं पड़ेगा। वो अपडेट, अ, जैसे ही वो डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपका जो भी एप्लीकेशन बाकी है यहाँ पर जो कि google chrome है और एंड्रॉयड web view है, ये ऑटोमेटिक जो है डाउनलोडिंग में लग जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। और डाउनलोड हो जाने के बाद ये इंस्टॉल।